नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका ablerefficientvlogs पर। यहाँ पे मैंने BSNL का एयर फाइबर लगवाया है और मैं आपको उसी बारे में बात करने वाला हूँ। दोस्तों, गांव में जो है फ़िलहाल जियो, एयरटेल, वोडाफोन या जो भी नेट सर्विसेज देते हैं उनकी सर्विस है नहीं। आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा यहाँ पे गांव है और यहाँ पे इस तरह का कुछ सर्विस अवेलेबल है नहीं। तो मैंने BSNL का मैंने BSNL का एयर फाइबर चूज किया क्योंकि हमारे गांव में ये भी अवेलेबल नहीं था, लेकिन चार पाँच महीने से इस पर BSNL वालों ने काम किया और हमारे फाइनली हमारे गांव की तरफ ये आ गया है। दोस्तों, ये केबल वाला नहीं है, ये वायरलेस एक यहाँ पे ये रिसीवर लगा हुआ है और मैंने इसके इसको आपको मैं दिखाता हूँ अच्छी तरह से। एक बीस फीट का मैंने लोहे का एक पाइप लगाया हुआ है, ठीक है, इसको हाइट देने के लिए ताकि ये सिग्नल को अच्छी तरह से रिसीव कर पाए, इस कुछ इस तरह से। और मैंने टीपी लिंक का एक वाईफाई राउटर लगाया है ताकि अलग अलग डिवाइसेस से वायरलेस कनेक्ट किया जा सके, क्योंकि ये तो एक नेट रिसीवर है और वो राउटर की ज़रूरत पड़ती है, तो वो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने बजट के हिसाब से। तो चलिए मैं अपने कंप्यूटर पर ले चलता हूँ और इसका स्पीड दिखाता हूँ कि गाँव में। लेकिन दोस्तों एक बात यह है कि अलग अलग वेबसाइट पर चेक करने पे जो स्पीड मिलती है वो अलग होती है, लेकिन प्रैक्टिकली स्पीड जैसे अपने फ़ोन में हम कुछ डाउनलोड करते हैं या कुछ अपलोड करते हैं तो उसका स्पीड भी बिल्कुल अलग होता है। तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर पर। तो दोस्तों, हम आ गए हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन पे और हम अभी चेक करने वाले हैं हमारा जो B S N L air fiber है उसकी कितनी स्पीड होती है। दोस्तों, स्पीड लगभग आप प्रैक्टिकली तरीके से दो तरह की स्पीड होती है। एक की अगर जो भी आपने कंपनी का फाइबर प्लान्स या जो भी नेट लगवा रखा है, अगर वो अपने फुल पोटेंशियल पे कार्य करे तो लगभग कितने का स्पीड दे देगा इस वेबसाइट पे वही बताता है। लेकिन एक प्रैक्टिकली स्पीड होती है, जैसे कि हम कुछ अपलोड करते हैं, कुछ डाउनलोड करते हैं, उस समय हमें एक्चुअल स्पीड कितना मिलता है वो होता है रियल स्पीड। फ़िलहाल हम वो भी करके देखेंगे अपने फ़ोन में। तो चलिए अभी हम टेस्ट कर लेते हैं इसका। फास्ट डॉट कॉम का है, आप यहाँ पे देखिए फ़िलहाल टाइम हो रहा है लगभग बारह बज रहे हैं रात के, और अभी ये B S N L air fiber का स्पीड है फास्ट डॉट कॉम पे, ठीक है। आपको ये स्पीड यहाँ पे मिल गई, thirty four M B P S की स्पीड है लगभग, लेकिन रियल स्पीड इसका एकदम से ही अलग है। एक और वेबसाइट है यहाँ पे गूगल का है, तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं इसका स्पीड थोड़ा सा दोनों में अलग है। उसमें thirty four M B P S आया हुआ था और इसमें अप्रॉक्स थर्टी थर्टी टू पे फ्लक्चुएट कर रहा है।
तो यहाँ पे हमारा डाउनलोड स्पीड आ गया है thirty two point nine M B P S और अभी अपलोड स्पीड, तो दोस्तों अपलोड स्पीड आ गया है seven point seven one M B P S का। फ़िलहाल मौसम के ऊपर भी ये डिपेंड कर सकता है, ठीक है। और दिन रात के टाइम जो B S N L air fiber का अपलोड स्पीड होती है वो वो कम होती है, लेकिन दिन में काफ़ी ज़्यादा होता है। अप्रॉक्स ये फोर्टी फोर्टी नाइन चला जाता है। और मैं थोड़ा सा इसको, क्योंकि देखिए दोस्तों, अगर आप B S N L air fiber लेना चाहते हैं तो असल में जो भी कंपनी है, जैसे एयरटेल हो गई, जियो हो गई, ये लोग खुद के एम्प्लॉय रखते हैं और अपने वेंडर के थ्रू ये लोग इंस्टॉलेशन करवाते हैं। लेकिन क्योंकि B S N L सरकारी कंपनी है और इसलिए इन्हें B S N L को घाटा ना हो, सरकार को नुकसान ना हो, इसलिए उन्होंने थर्ड पार्टी वेंडर को दे रखा है। और वहाँ पे अलग अलग स्टेट, अलग अलग लोकेशन पे चार्जेस घट या बढ़ सकते हैं। क्योंकि हमने जब लगवाया हुआ है अपना जो रिसीवर है, हमने उसे सेकंड हैंड ही परचेज किया हुआ था, लेकिन फिर भी और सिक्योरिटी मनी वगैरह करते धरते हमारा अप्रॉक्स साढ़े सात हज़ार रुपये का खर्च आ गया है। हम गांव में रहते हैं और यहाँ पे जियो एयरटेल अवेलेबल नहीं है, तो इसके चलते हमें ये B S N L ही चूज़ करना पड़ा और एक ही ऑप्शन था, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था। तो अब यहाँ पे मैं आपको B S N L का प्लान दिखाने जा रहा हूँ इसके प्राइस के साथ और इसमें क्या डिफरेंस है। अगर आप B S N L का प्लान देखेंगे, लगभग ज़्यादातर स्टेट्स का यही है, ठीक है। और हो सके कुछ स्टेट का अलग हो, आप पहले आप अपना स्टेट चूज कर लें एक बार, लेकिन ज़्यादातर का मेरे हिसाब से एक ही होना चाहिए। यहाँ पे प्लान के प्राइसेस में अलग अलग हैं, लेकिन यहाँ पे देखिएगा तो speed, data, unlimited any network, और जो फ़र्क है प्राइस के साथ केवल और केवल यहाँ पे thirty M B P S, forty M B P S, fifty M B P S और सेवेंटी एम बी पी एस है। और आपको लगभग जो B S N L, अगर कुछ लोग ऐसा समझते हैं कि एयर फाइबर प्लान या जो भी फाइबर प्लान्स लेते हैं अनलिमिटेड या ब्रॉडबैंड सर्विसेज यूज करते हैं उनको अनलिमिटेड नेट मिलती है, ऐसा नहीं है। ये लोग तैंतीस सौ जी बी यानी तीन हज़ार तीन सौ जी बी आपको डेटा देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसका प्राइस है फोर डबल नाइन, लेकिन यहाँ पे अगर आप ऊपर की तरफ थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पे है all price are exclusive of G S T, यानी इसमें जी एस टी ऐड नहीं किया गया है। इसका मतलब ये है जी एस टी ऐड करने के बाद अगर अट्ठारह परसेंट आप जी एस टी इस फोर नाइन नाइन वाले प्लान में यूज करते हैं तो आपको अप्रॉक्स ये पड़ जाएगा नवासी दशमलव आठ दो रुपया ज़्यादा। प्लान का प्राइस हो जाएगा पाँच सौ अट्ठासी रुपया बेरासी पैसा। सो इस बात का आप ख्याल रखें, यहाँ पे जो भी प्राइसेस दिखाई जा रही हैं, ठीक है, उनमें जी एस टी एडेड नहीं है, तो आप इसको लगभग छः सौ रुपये के इंक्लूड करके ही चलें। अब दूसरा हम चले आते हैं अपने एयरटेल पे, ठीक है। इसका भी वही रवैया है, ये तो लगभग ज़्यादातर महंगा होता ही है। और यहाँ पे है ये फोर नाइन नाइन, इन लोग का भी सब जो बेसिक प्लान है, फ़िलहाल मैं वही बता रहा हूँ। और अपने आप बजट और अपने ज़रूरत के हिसाब से प्लान में चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे केवल फोर नाइन नाइन का है प्लान, लेकिन यहाँ पे भी टर्म एंड कंडीशन अप्लाई ये है कि इसमें भी टैक्सेस नहीं जोड़े गए हैं, यानी जो जी एस टी है इसमें भी नहीं जोड़ा गया है। और इस प्लान का भी eighty percent eighteen percent G S T के साथ ये हो जाएगा five double eight point eight two rupees, ठीक है। अब बचता है जियो। जियो का जो बेसिक प्लान है यहाँ पे है आपको थर्टी एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी और three double nine plus G S T, ठीक है। ये लोग भी जी एस टी जोड़े नहीं हुए हैं, मतलब मेरे हिसाब से अगर इन लोगों को जी एस टी लेना ही चाहिए और लेते भी हैं तो उसके साथ ही ये लोग प्राइस अगर दिखाएं तो वो ज़्यादा बेहतर दिखेगा, लेकिन भाई कंपनी है उसकी अपनी पॉलिसी है, ठीक है। तो थ्री नाइन नाइन का इसका प्लान है और इसका भी आप एटीन परसेंट जी एस टी कीजिएगा तो लगभग चार सौ सत्तर रुपये के आसपास के ये आपको पड़ेंगे जियो का मिनिमम प्लान, ठीक है। तो अगर आपके पास जियो है तो मेरे हिसाब से अगर बेहतर है कि आप जियो ले लें, क्योंकि मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ अपने बजट के हिसाब से। आप अपने ज़रूरत और अपने सुविधा के अनुसार प्लान को बढ़ा और घटा सकते हैं या जो भी सर्विसेज आप लेना चाहें, क्योंकि हम गांव में रहते हैं और यहाँ पे एयरटेल और जियो की सर्विसेज नहीं है, इसलिए हमने BSNL एक ही ऑप्शन बचा था और एक ऑप्शन है तो आपको कोई कंपटीशन है ही नहीं, या आप इसमें ना और हाँ बोल ही नहीं सकते, ठीक है। तो ये हो गया हमारे एयरटेल, ये हो गया जियो और BSNL. दोस्तों BSNL का ऐसा है कि अगर आप कहीं भी लगवाते हैं तो आप इनसे पता कर लीजिए, क्योंकि BSNL है सरकारी कंपनी और यहाँ पे इसमें भ्रष्टाचारी ना हो, क्योंकि इसमें मतलब जो लोग हैं शायद ऑफिसर्स ढंग से काम नहीं करते हैं और BSNL को ज़्यादातर टाइम घाटा ही हो जाता है, इसलिए इन्होंने अपने जो इंस्टॉलेशन जो प्रक्रिया है इसका इंस्टॉलेशन जो भी चार्जेज हैं या इंस्टॉल की प्रक्रिया करने वाले जो अलग तरीके से लोग हैं वो थर्ड पार्टी वेंडर को दे रखा है। यानी इसकी BSNL इसका केवल और केवल आप उसमें रिचार्ज कीजिएगा और उसके सर्विसेज की जानकारी BSNL देगा, बाकी उसका नेट उसमें जो आपको आपके इंस्टॉल करेंगे नेट वो अलग के बंदे आते होंगे और उनसे उनमें आप अगर थोड़ा बार्गेनिंग कीजिएगा तो हो सके थोड़ा सा आपको पैसे की छूट मिल जाए। मुझे लगवाने में लगभग पड़ा है साढ़े सात हज़ार रुपया, सात हज़ार पाँच सौ रुपया का खर्चा आया है।
और एयरटेल वाले ये भी शायद एक महीने मंथ का फ्री देते हैं और इन लोग का डिवाइस सब कुछ फ्री होता है, इंस्टॉलेशन फ्री होता है। और जियो का भी बिल्कुल ऐसा ही है, ठीक है। तो अगर आपके पास जियो है तो जियो ले लीजिए, एयरटेल है तो एयरटेल, या BSNL है तो BSNL. अगर आपको किसी भी तरह की डाउट हो तो आप ज़रूर कमेंट करें, और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए।